Hello friends, welcome to food junction by Neha. आज मैं आपके लिए कोई खाने की रेसिपी नहीं लेके आई हूँ, पर मैं कुछ ऐसे kitchen tips लेके आई हूँ जो हमारे रोज़ के काम को आसान बना देते हैं। ये kitchen tips मैं खुद भी फॉलो करती हूँ, तो सोचा आपके साथ भी इन्हें शेयर करूँ। तो आज का हमारा पहला हैक है लहसुन को लेकर। तो लहसुन की कलियाँ छीलने में बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है, पर ये वीडियो देखने के बाद आप इन्हें मिनटों में छील सकते हैं। तो सबसे पहले इनकी कलियों को इस तरीके से अलग कर लेंगे और इसके छिलके को निकाल देंगे, सिर्फ कलियाँ कलियाँ एक साइड कर लेंगे। तो देखिए छिलके अलग हो गए हैं और लहसुन की कलियां अलग हो गई हैं। अब हमने यहाँ पे लिया है आधी कटोरी पानी और इसमें हम इन सभी कलियों को 10 मिनट के लिए भिगो के रख देंगे। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप इसे 2 मिनट के लिए गर्म पानी में भिगो दीजिए। और उसके बाद देखिए ये थोड़ा सा भीग चुकी हैं और अब ये बिल्कुल आसानी से छिल जाएंगी। तो या तो आप इन्हें चाकू से छील लीजिए या फिर हाथ से ही इनके छिलके को अलग कर लीजिए। तो देख रहे हैं आप कितनी आसानी से इनका छिलका अलग हो रहा है। इस तरीके से आप बहुत सारी लहसुन की कलियां भी बहुत ही जल्दी छीलकर स्टोर कर कर भी फ्रिज में रख सकती हैं। और ये हैक 100% वर्क करता है, आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए कितनी जल्दी लहसुन की कलियां छिल गई हैं, तो इसके लिए एक लाइक तो बनता है। नेक्स्ट हैक है हमारा नमक को लेकर। रेनी सीज़न में ज़्यादातर क्या होता है, नमक सील जाता है। तो इस तरीके से हमें सॉल्ट सेलर में थोड़े से दाने चावल के डाल देने हैं और इसको हिला देना है। इसके बाद आप देखेंगे नमक एकदम स्मूथली इसमें से स्प्रिंकल होगा। चलिए अपने थर्ड हैक पर। तो ये देखिए मेरे पास 2 अमूल फ्रेश क्रीम की शीशियाँ हैं। ये मेरे पास काफ़ी दिन से रखी हुई थी और ये पुरानी हो गई हैं, जिसकी वजह से ये फूल गई हैं। तो हम जनरली क्या करते हैं कि पुरानी सोचकर इन्हें फेंक देते हैं, पर मैं आपको एक इसका बेहतरीन यूज़ बताती हूँ जिसकी वजह से हमारी ये क्रीम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगी और एकदम पैसा वसूल होगा। सबसे पहले इन सभी क्रीम को हम एक पैन में निकाल लेते हैं और इसको हल्का सा मिक्स कर लेते हैं। अब इसको हम गैस पे रखेंगे और 2 से 3 मिनट के लिए चला लेंगे। पर उससे पहले इसमें ऐड कर लेते हैं 2 लौंग। लौंग डालने से घी बहुत ही अच्छा निकल के आता है। देखिए 3 मिनट गैस पे चला लिया था और ये अब लिक्विड फॉर्म में आ गया है। फिर से इसको एक बार गैस पे चला लेंगे और इस तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे, ये थोड़ा थिक होता रहेगा। और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक घी अलग ना हो जाए और इसमें जो छाछ होती है वो अलग ना निकल आए। देखिए घी निकल गया है। चलिए इसको छान लेते हैं।
इस तरीके से हमारी चीज़ वेस्ट भी नहीं हुई और इसमें से हमने घी भी निकाल लिया। पर अभी एक और काम करना बाकी है। चलिए पहले इसको दबा लेते हैं ताकि जो बचा हुआ घी है वो भी इसमें से निकल आए। और अब इस छाछ को हम वापस से पैन में पलट देते हैं। इसका हम कोई भी चीज़ वेस्ट होने नहीं देंगे। इसमें डाल लिया है आधा कटोरी पानी और इसको प्रेस कर कर हम वापस से गैस पर रख देंगे और 3 से 4 मिनट इसे पका लेंगे। और ये देखिए, ये बहुत अच्छे से पक गया है। चलिए फिर से इसे छान लेते हैं। इसमें ऊपर जो ये छाछ रह गई है इसे हम फेंक देंगे, पर उससे पहले इसको प्रेस कर लेते हैं। और नीचे ये जो पानी निकला है इसका यूज़ हम आटा मलने में या फिर सब्जी बनाने में कर लेंगे। आप इसे पानी को ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं या फिर इसे फ्रिज में रख दीजिए, इसके ऊपर घी जम जाएगा, आप उसे यूज़ कर लीजिएगा। आप देखिए यहाँ घी भी निकल आया है और पानी भी, तो है ना एकदम पैसा वसूल है। अगर आइडियाज़ अच्छे लग रहे हों तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट हैक पर। तो ये है मिक्सी के जार को लेकर। जब भी हम जार को वॉश करें तो उसे स्टोर करने से पहले उसे अच्छे तरीके से सुखा लेना चाहिए, वरना ब्लेड्स जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो इसके लिए एक तवा गरम करा है और उसके ऊपर इसे उल्टा कर दिया है और ऊपर से एक ईंट रख दी है ताकि जो ईंट का प्रेशर है और नीचे से जब हीट पड़ेगी तो जार अंदर से एकदम सूख जाएगा। आप देखिए ये जार अंदर से एकदम सूख गया है। वैसे आप इस जार को धूप में रखकर भी सुखा सकते हैं, पर अगर आपको उस पर नहीं रखना तो इस तरीके से सुखाइए, जार काफ़ी लंबे समय तक अच्छा बना रहेगा। हैक आपको कैसे लग रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट हैक है हमारा चावल को लेकर। चावलों में सुरसुरी बहुत जल्दी से हो जाती है, मतलब जो घुन हो जाते हैं उससे बचने के लिए कोई भी आप माचिस ले लीजिए और उसमें से 4-5 तिली निकालकर चावलों में डाल दीजिए। तिली पर जो मसाला लगा होता है उससे इसमें कीड़े भी नहीं पड़ते और घुन भी नहीं आते। उसके बाद इस ढक्कन को बंद कर दीजिए और इसे अच्छे से हिला दीजिए, तो आपके चावल काफ़ी लंबे समय तक सही बने रहेंगे। चलिए अब चलते हैं अपने 6 हैक पर। तो ये नमक से ही रिलेटेड है कि हमें रेनी सीज़न में नमक को सीलने से कैसे बचाना चाहिए। आप इस तरीके से कोई भी 2 बिस्किट ले लीजिए और इन्हें नमक के डिब्बे में डाल दीजिए और डिब्बे को बंद कर कर इसे हिला लीजिए। इन बिस्किटों को इसी में रहने दीजिए, जो भी नमी होगी वो ये बिस्किट एब्जॉर्ब कर लेंगे। एक और तरीका है, यहाँ पे मैंने ले ली है 4 से 5 सोयाबीन की बड़िए। ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब बहुत अच्छे से कर लेती हैं और बड़ी भी हैं, तो आप इसे जब नमक में डालेंगे और नमक को यूज़ करेंगे तो वो आपको अलग से ही दिख जाएंगी। तो ये हैक भी बहुत अच्छा वर्क करता है, इसे ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। चलिए नेक्स्ट हैक है हमारा चांदी के सामान को लेकर। रखे रखे चांदी का सामान बहुत ही आसानी से काला पड़ने लगता है।
तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम घर की ही चीज़ों से इसे एकदम नए जैसा कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले एक पैन ले लिया है और उसमें डाल दिया है एक गिलास पानी और इसमें हम यूज़ करेंगे चाय पत्ती। आप सोचेंगे ये पत्ती तो यूज़ करी हुई लग रही है। जी हाँ, मैंने इसमें यूज़ करी ही चाय पत्ती का यूज़ करा है, पर यहाँ हम थोड़ी ज़्यादा चांदी के सामान को क्लीन कर रहे हैं, इसलिए मैं 2 चम्मच चाय की पत्ती का भी यूज़ कर रही हूँ। तो थोड़ी सी मैंने पत्ती जो हमने चाय बनाते हुए यूज़ कर ली थी उसको लिया है और 2 चम्मच नई चाय पत्ती डाली है। अब इसे हम अच्छे से पका लेंगे और इसमें 4 से 5 उबाल ले लेंगे ताकि जो पत्ती का सत है वो पानी में आ जाए। देखिए पानी अच्छे से बॉईल हो गया है। इसको एक बर्तन में छान लेते हैं और इस पानी को हमें गरम-गरम ही यूज़ करना है। चलिए अब इसमें ऐड करते हैं 1 चम्मच खाने का सोडा, इसे मीठा सोडा भी कहा जाता है। और इसी के साथ इसमें डालेंगे एक चम्मच लिक्विड डिटर्जेंट। आप इसकी जगह जो सर्फ का पाउडर आता है उसे भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसमें भिगो लेते हैं अपनी चांदी वाली प्लेट को। अब इस पानी को इस प्लेट पर इस तरीके से फैलाएंगे ताकि जो पानी है वो प्लेट में लग जाए, या फिर प्लेट को ही घुमा घुमा कर हम गीला कर लेंगे पानी से और 2 से 3 मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और अगर नहीं अच्छी लगे तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए 3 से 4 मिनट हो गए थे और अब एक ब्रश ले लिया है जिसकी सहायता से मैं इस प्लेट को रगड़ रही हूँ। आप नोटिस कर रहे होंगे कि कितना काला पानी इसमें से निकल रहा है। बस थोड़ा सा ही हम इसे घिसेंगे और ये चांदी के बर्तन एकदम नए जैसे हो जाएंगे। चलिए प्लेट और कटोरी को हम वॉश कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक थाल में पानी ले लिया है और इसको हम वॉश कर लेंगे। घर में रखे हुए सामान से ही और बिना किसी मेहनत के हम इन चांदी के बर्तनों को एकदम से साफ़ कर सकते हैं। बिना किसी खर्च के ये बर्तन साफ़ हो जाएंगे। वैसे बाज़ार में काफ़ी तरीके के केमिकल्स भी आते हैं जो बहुत कॉस्टली भी होते हैं और उनसे चांदी की सामान पर बहुत नुकसान पहुंचता है। तो चलिए ये अच्छे से वॉश हो गए हैं और अब हम इन्हें सूखे कपड़े से पोंछ लेंगे। इन बर्तनों को वॉश करने के बाद पोंछना बहुत ज़रूरी है। देखिए ये कितने साफ़ हो गए हैं और पोंछने के बाद ये आपको और भी ज़्यादा क्लीन लगेंगी। चलिए इसको साइड रख देते हैं और इसी तरीके से हम जो पजेब हैं उन्हें भी क्लीन कर लेंगे। आप चाहें तो हल्का सा लिक्विड सर्फ और डाल सकते हैं और इसको इस तरीके से क्लीन कर लेंगे। पजेबें एकदम साफ़ हो जाएंगी। फ्रेंड्स, आप मुझे किस शहर से देख रहे हैं ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मुझे आप सभी के साथ इंटरेक्ट करना बहुत अच्छा लगता है।
तो देखिए कितनी आसानी से ये सभी चीज़ें साफ़ हो रही हैं और इनमें से कितनी गंदगी भी निकल रही है, क्योंकि चांदी रखे रखे भी काफ़ी काली हो जाती है। तो यहाँ देखिए सभी चीज़ें साफ़ हो गई हैं और अब हम इन्हें साफ़ पानी से धो लेते हैं। साफ़ पानी से धोने के बाद इन्हें पोंछना बहुत ज़रूरी है, तो कॉटन के कपड़े से इन्हें पोंछ लेंगे। और अब मैं दिखाती हूँ कि कितनी आसानी से ये सभी बर्तन एकदम साफ़ हो गए हैं। तो आप भी इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करिए और अपनी चांदी के सामान को चमकाइए। चलिए नेक्स्ट हैक है हमारा चूहों से रिलेटेड। अगर आपके घर में भी काफ़ी चूहे हो रहे हैं और आप उन्हें बिना मारे घर से भगाना चाहते हैं तो ये हैक आप ही के लिए है। इसके लिए हमें बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बस एक मिक्सचर तैयार करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल में 2 चम्मच बेसन ले लिया है और इसमें हम ऐड करेंगे 2 चम्मच ही सिरका। ये वाइट विनेगर है जो इजीली अवेलेबल हो जाता है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए, हमें सिर्फ इतनी ही रखनी है। इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच सर्फ या फिर आप लिक्विड डिटर्जेंट भी ऐड कर सकते हैं और फिर से इसे एक बार मिक्स कर लेंगे। ये हैक मैंने खुद भी यूज़ करा था और मुझे इससे काफ़ी इफ़ेक्ट दिखा, तो सोचा आपके साथ इसे शेयर करती हूँ। और अब हम इसमें डालेंगे 6 हरी मिर्च। तो यहाँ मैंने इसको मिक्सी कर लिया है और 1 चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट इसमें ऐड कर देंगे, क्योंकि हरी मिर्च बहुत तीखी होती है जिसकी स्मेल चूहों को बिल्कुल नहीं भाती और वो एकदम भाग जाते हैं। और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये एकदम परफेक्ट है। चलिए अब ले लेते हैं न्यूज़पेपर और इसको हम न्यूज़पेपर पर अच्छे से फैला देंगे। देखिए कंसिस्टेंसी हमें ऐसे ही रखनी है ताकि जो ये पेस्ट है वो न्यूज़पेपर पर हम फैला सकें। और इसको हमें बहुत पतला नहीं फैलाना है, थोड़ा मोटा मोटा ही फैलाना है। और आप ये देखिए ये एकदम फैल गया है। अब हम इस पेपर को या तो गैस पे या फिर जहाँ भी चूहे ज़्यादा आते हैं वहाँ रख दीजिए और 2 ही दिन में आपको इसका असर नज़र आ जाएगा। देखिए कटोरी में जो थोड़ा बहुत लगा रह गया था उसे भी हम बिल्कुल नहीं वेस्ट करेंगे। इस तरीके से अखबार की छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे और उन पर लगा देंगे और फिर इसे फ्रिज के नीचे या फिर किवाड़ के पीछे भी आप इसे रख सकते हैं या जहाँ भी चूहे ज़्यादा आते हों। ये हैक भी बहुत यूज़फुल है और बिना मेहनत के हम चूहों को भगा सकते हैं। आइए हमारे नेक्स्ट हैक पर, जो है ब्रेड के कॉर्नर्स को लेकर। जब भी हम कुछ कटलेट वगैरह बनाते हैं तो कई बार हम इन ब्रेड के कॉर्नर्स को निकाल देते हैं, तो अब हम इन्हें फेंक तो नहीं सकते। चलिए इसका हम एक बहुत टेस्टी सा स्नैक तैयार करते हैं। तो इस तरीके से ब्रेड के कॉर्नर्स को इकट्ठा कर लेंगे और इसमें इंसर्ट कर देंगे टूथपिक। ये recipe best out of waste है।
और ये इतनी टेस्टी बनती है कि आगे से आप इसे स्पेशली ब्रेड के कॉर्नर कट कर कर ज़रूर बनाएंगे। देखिए कितनी आसानी से ये स्टिक तैयार हो गई हैं और इसी तरीके से हम बाकी सारी स्टिक्स भी तैयार कर लेंगे। ये काफ़ी हैंडी होती हैं और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आती हैं। चलिए सारी स्टिक तैयार हैं। अब एक पैन लेते हैं, उस पर लगाते हैं बटर और इन स्टिक को दोनों तरफ से हल्का हल्का सा सेक लेते हैं और फिर इस पर सॉसेज लगाकर और कुछ कुछ सब्जियां लगाकर इन्हें बेक कर लेंगे 3 मिनट के लिए। आप इस पर अपनी पसंद की कोई भी सब्जी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर कॉर्न का और शिमला मिर्च का यूज़ कर रही हूँ। देखिए मेयोनीज सॉस लगा दी है और इस पर अब सब्जियाँ डाल देंगे। थोड़ा सा चीज़ डालेंगे ताकि ये खाने में और भी ज़्यादा डिलीशियस लगे। और आप विश्वास नहीं मानेंगे, सिर्फ 5 मिनट में ये स्नैक्स बनकर तैयार हो जाता है। चाहे किटी पार्टी हो या फिर बच्चों की पार्टी, आप इसे झटपट बनाइए और सभी को सर्व करिए। ये देखिए कितना क्रिस्पी बना है। ये हैक अच्छा लगा हो तो कमेंट्स में एक स्माइली ज़रूर छोड़िएगा। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट हैक पर। ये हैक है एक चॉपर से रिलेटेड। ये हैवेल्स का चॉपर है जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी में आता है। इसका यूज़ मैं डेली यूज़ में बहुत ज़्यादा करती हूँ क्योंकि ये मेरे रोज़ के काम को बहुत ही आसान कर देता है। इसके जो ब्लेड्स होते हैं ये सब्जियों को बहुत ही बारीकी से चॉप कर देते हैं। ये इसका कंटेनर है, इसमें ये ब्लेड्स फिक्स हो जाते हैं और साइड में इसमें लॉक भी दे रखी हैं ताकि जब हम सब्जियां चॉप करें तो ये स्किट ना हो और खुले ना। चलिए मैं आपको इसमें सब्जियां कट करके दिखाती हूँ। इसमें आप किसी भी तरीके की सब्जियों को बहुत ही आसानी से चॉप कर सकते हैं और वो एकदम बारीक बारीक भी चॉप हो जाती हैं। और अगर आपको थोड़ी मोटी चाहिए तो आप उसे चॉप करना पहले ही बंद कर दीजिए। ये चॉपर मेरे तो बहुत ही काम आता है और इसमें मैं कई बार ऐसे भी करती हूँ कि सारी सब्जियों को चॉप कर लेती हूँ और फिर उन्हें फ्रीज़र में स्टोर कर लेती हूँ। फिर जैसे ही मुझे ज़रूरत होती है सब्जियाँ निकालती हूँ, चाहे मैं चीला बना रही हूँ, सैंडविचेस बना रही हूँ या फिर स्टफ़ पराठा बना रही हूँ। तो हमें एकदम से सब्जियों को चॉप करने की ज़रूरत नहीं होती और हमारा काम बहुत ही आसान हो जाता है। ये मुझे बहुत ही यूज़फुल लगा, इसलिए मैंने सोचा इसका रिव्यू आपको भी देना चाहिए। अगर आप चॉपर ख़रीदने की सोच रहे हैं तो हैवेल्स का ये चॉपर आपके लिए एकदम परफेक्ट है क्योंकि इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। और ये मैंने लोकल मार्केट में 299 का परचेज़ करा था, ऑनलाइन तो शायद ही और भी कम का मिले। किचन टिप है इस कुकर के ढक्कन को लेकर। फ्रेंड्स, क्या होता है कई बार हम सीटी लगाने के लिए कुकर रखते हैं पर उसमें सीटी नहीं आ पाती है, उसकी जो स्टीम बनती है वो ऐसे ही बाहर निकल जाती है, जिसका कारण होता है इस रबड़ का थोड़ा सा लूज़ हो जाना। तो इसके लिए हम इस रबड़ को 10 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख देंगे और 10 मिनट बाद इसे फ्रीज़र में से निकाल कर वापस से कुकर के ढक्कन पर लगा देंगे। फिर आप इस ढक्कन को यूज़ करिएगा, सीटी आने लगेगी। ये एकदम काम का हैक है, तो इसे ज़रूर यूज़ करिएगा।
नेक्स्ट हैक है हमारा बिस्किट को लेकर। रेनी सीज़न में क्या होता है, अगर आपने बिस्किट निकाले हैं और यूज़ करने के बाद उन्हें वापस से डिब्बे में नहीं रखा तो ये बहुत ही जल्दी सील जाते हैं। तो इससे बचने के लिए हम इस बिस्किट के डिब्बे में एक बड़े चम्मच चीनी डाल देंगे और इसको ढक्कन बंद कर कर हिला देंगे। इससे आप देखेंगे कि जो बिस्किट सील गए हैं वो वापस से ठीक हो जाएंगे। तो ये हैक भी एकदम काम का है। चलिए चलते हैं अब। ये है बेलन।
तो आप बेलन ले लीजिए या कोई भी वुडन स्पैचुला जिसे आप यूज़ करते हो।
तो उसे हफ्ते में एक बार इस तरीके से गैस पर रखकर और उसे रोल कर दीजिए। इससे क्या होता है कि जो भी हमारे वुडन स्पैचुला होते हैं या बेलन होता है उनमें नमी रह जाती है वॉश होने के बाद। तो अगर आप उसे इस तरीके से कर कर पोंछ देंगे तो उस पर नमी नहीं रहेगी और उस पर फंगस भी नहीं आएगी। अब से आप भी अपने वुडन स्पैचुला को वीक में इस तरीके से क्लीन ज़रूर करिएगा। तो इसके लिए एक थम्स अप तो बनता है। चलिए नेक्स्ट हैक है हमारा चीनी को लेकर। देखिए चीनी में चींटियाँ या मकोड़े बहुत ही जल्दी से आ जाते हैं, तो इससे बचने के लिए हम चीनी में इस तरीके से लौंग डालकर रखते हैं। इससे चीनी में बिल्कुल भी चींटियाँ नहीं लगती और चीनी एकदम ठीक रहती है। और दूसरा हैक है, आपने नोटिस करा होगा जब बारिश होती है तो नमक और चीनी ऐसे थोड़े चिपचिपे से हो जाते हैं, मतलब सील जाते हैं। तो इससे बचने के लिए एक और ट्रिक करते हैं। तो इस चीनी और नमक को साइड रखते हैं और यहाँ पे हम ले लेते हैं कॉटन का कपड़ा। तो मैंने देखिए चकोर पीसेस में इन कॉटन के कपड़ों को कट कर लिया है और इसमें हम डालेंगे 1.5 चम्मच करीब चावल। ये कोई से भी चावल ले सकते हैं आप। और अब इसमें हम गांठ लगा देंगे। तो एकदम कस के गांठ हम इसमें लगा देंगे ताकि जो चावल हैं नमक और चीनी में निकले नहीं। तो डबल करके मैंने गांठ लगा दी है और इस तरीके से इसकी छोटी छोटी पोटलियाँ सी तैयार हो गई हैं। और अब हम इन पोटलियों को इस नमक और चीनी में डाल देंगे और इस तरीके से चम्मच से इसे थोड़ा नीचे दबा देंगे। आप नोटिस करेंगे कि आपके नमक और चीनी में जो मॉइस्चर आ गया था वो ये चावल सोख कर लेंगे और चीनी और नमक एकदम ठीक हो जाएंगे। चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट हैक पर। तो यहाँ देखिए मेरे पास है बहुत सारा धनिया और थोड़ा सा पुदीना। कई बार धनिया और पुदीना थोड़ी ज़्यादा मात्रा में आ जाता है और ये बहुत ही जल्दी ख़राब भी हो जाता है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि हम इसे लंबे समय तक के लिए कैसे स्टोर कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पे हम ले लेंगे कुछ टिश्यू पेपर।
आप टिश्यू पेपर की जगह न्यूज़पेपर भी ले सकते हैं। और इस पर पहले हम सारे पुदीने को रख देंगे और इस टिश्यू पेपर को हम रोल कर देंगे। टिश्यू पेपर थोड़ा हल्का होता है, इसलिए हमें इसे 2 या 3 टिश्यू पेपर में रोल कर कर रखना पड़ेगा। टिश्यू पेपर यूज़ करने से क्या होगा कि धनिया या पुदीना में जितना भी मॉइस्चर होगा वो धीरे धीरे इसे सोख लेगा। और अब हम इस तरीके का कोई भी एक प्लास्टिक का बॉक्स ले लेंगे या आप वैसे भी कोई बॉक्स ले सकते हैं और उसमें इस पुदीने को रख देंगे। इसी तरह से हम धनिए को भी स्टोर करेंगे, पर एक बार इसे थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे कि कोई गला हुआ पत्ता तो नहीं है, वरना बाकी का धनिया भी बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। फिर से हम टिश्यू पेपर ले लेंगे और इसको इसमें रखकर 2 से 3 टिश्यू पेपर में रोल कर लेंगे और उसी डिब्बे में इसे कर कर रख देंगे। जब आप धनिए को या पुदीने को इस तरीके से स्टोर करेंगे तो ये धनिया और पुदीना 7 से 10 दिन भी एकदम फ्रेश रहेगा। तो चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट हैक पर, जो कि है नींबू को लेकर। नींबू भी हफ्ते भर तो अच्छे से रह जाते हैं, पर उसके बाद ये थोड़े काले पड़ने लगते हैं, पर अब से ये काले नहीं पड़ेंगे। इनको स्टोर करने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिए हैं फिर से कुछ न्यूज़पेपर, थोड़े बड़े साइज़ के लिए हैं, और इसमें हम एक एक नींबू को अलग अलग रैप कर कर रख देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा और अगर नहीं अच्छी लगे तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बताइएगा कि आप ये वीडियो किस शहर से देख रहे हैं। यहाँ देखिए, अगर आप न्यूज़पेपर में रैप कर कर नहीं रखना चाहते तो एक और तरीका है नींबुओं को लंबे समय तक स्टोर करने का। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल ले लिया है और इस तरीके से हम नींबुओं पर सरसों का तेल लगा लेंगे। तो जब हम इन नींबुओं को खाएंगे तो ये हमें नुकसान भी नहीं करेगा, क्योंकि सरसों का तेल ईडिबल ऑयल है। तो इस तरीके से देखिए सारे नींबुओं पर सरसों का तेल लगा दिया है और इसी डिब्बे में हम इसे स्टोर कर कर रख देंगे। तो है ना गजब का है, आपको कैसा लगा मुझे बताइएगा। चलिए अब स्टोर करते हैं थोड़ी सी हरी मिर्ची। तो हरी मिर्च को स्टोर करने के लिए एक डिब्बे में हम टिश्यू पेपर लगा लेंगे और इनके डंठलों को अलग कर देंगे। मिर्ची जब अपने डंठलों से अलग होती हैं तो वो लंबे समय तक चल जाती हैं और डंठल के साथ ये बहुत ही जल्दी गल जाती हैं। तो इसी तरीके से हम इन सारे डंठलों को अलग कर लेंगे और ये जो डंठल हैं इन्हें आप फेंकिएगा मत, ये बहुत काम के डंठल होते हैं। जब आप दही जमा रहे हों तो आप उस दही में इन 2 से 3 डंठलों को डाल दीजिएगा और आप देखिएगा दही एकदम गाढ़ी जमेगी। और देखिए मैंने ये सारे डंठल अलग कर लिए हैं और ये मिर्ची अब 15 दिन भी बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। अगर हैक अच्छा लगे तो एक थम्स अप तो बनता है। यहाँ देखिए मैंने केले ले लिए हैं और केलों का क्या होता है, अगर 2-3 पुराने हो गए हैं तो वो एकदम काले पड़ने लगते हैं। तो इन्हें फ्रेश रखने के लिए हमें क्या लेना है, सिल्वर फॉइल का एक टुकड़ा लेना है और इसकी टॉप पर इस तरीके से रैप कर देना है। अगर आप केलों को इस तरीके से रखेंगे तो केले आपके बिल्कुल भी जल्दी से ख़राब नहीं होंगे। चलिए नेक्स्ट हैक पर। कई बार हम ब्रेड सेकते हैं तो वो काली हो जाती है, मतलब जल जाती है। अब ये जली हुई ब्रेड तो किसी को नहीं अच्छी लगती, तो इसका हम क्या करें? तो इसके लिए एक बहुत ही मज़ेदार सा आइडिया है मेरे पास। सबके घर में ये छोटा सा ग्रेटर तो होता ही है, तो आप ये ग्रेटर लीजिए और इस ब्रेड को इस पर इस तरीके से रब करिए। जैसे जैसे आप रब करेंगे ये ब्लैक पार्ट जो हो गया था वो नीचे आ जाएगा और आपकी ब्रेड देखिए साफ़ होने लगेगी। इसी तरीके से आप टर्न कर करके इस पूरी ब्रेड को क्लीन कर लीजिएगा। ये हैक 100% वर्क करता है और जब आप इस ब्रेड को खाएंगे तो ये खाने में जली हुई भी नहीं लगेगी।
नाइफ़ और सीज़र को लेकर फ्रेंड्स, जो चाकू और सीज़र पुराने हो जाते हैं तो बहुत बार यूज़ होने की वजह से उनकी शार्पनेस भी कम हो चुकी होती है। तो आज हम चुटकियों में इनकी शार्पनेस को बढ़ाएंगे। तो फ्रेंड्स, पहला तरीका क्या है, हमने कोई भी एक कप ले लिया है और इसको उल्टा कर कर हम इस चाकू को इसके एजेस पर रब करेंगे। आप देखेंगे कि इसके एजेस पे एक ब्लैक कलर का कार्बन निकल रहा है। इस तरीके से जब इसे बार बार आप रब करेंगे तो ये चाकू पहले से शार्प हो जाएगा। देखिए इधर की साइड ये ब्लैक ब्लैक हो रहा है, पर दूसरी साइड कप में ब्लैक निशान नहीं आ रहा है। इसका मतलब चाकू शार्प हो रहा है। देखिए इसकी एज पहले से शार्प लग भी रही है। तो चलिए थोड़ा सा हम इसे और शार्प कर लेते हैं। इस तरीके से जब आप चाकू शार्प करेंगे तो फ्री में आपके चाकू शार्प हो जाएंगे। तो चलिए अब कैंची को भी शार्प कर लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे देखिए मैंने एक लंबी सुई ले ली है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप क्रोशिया भी ले सकते हैं या फिर सूजा भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस पे देखिए कैंची को हमें इस तरीके से बार बार चलाना है। इस तरीके से जब हम कैंची को बार बार चलाएंगे तो कैंची की शार्पनेस पहले से बढ़ जाएगी। और बहुत ही अच्छा तरीका है घर में बैठे ही कैंची को शार्प करने का। चलिए एक तरीका और बताती हूँ कि आप चाकू को कैसे शार्प कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने ये रेग मार का टुकड़ा ले लिया है। जब हम घर में पेंट कराते हैं तब इसका यूज़ किया जाता है। तो देखिए मैं चाकू के कॉर्नर को इस रेग मार पर रब करूँगी और ये भी बहुत ही आसानी से चाकू को शार्प कर देता है। बस हमें इसे इस तरीके से बार बार रगड़ना है क्योंकि ये थोड़ा खुरखुरा होता है, मतलब इसका जो सरफेस होता है वो रफ होता है। और इस पे जब हम इस चाकू को रब करते हैं तो चाकू के एजेस पहले से शार्प हो जाते हैं। देखिए जैसे ही मैं इसे रगड़ रही हूँ आप देख रहे होंगे वहाँ से वो हिस्सा वाइट हो गया है।
और इस तरीके से भी आप चाकू की शार्पनेस को बढ़ा सकते हैं। तो दोनों ही तरीके बहुत अच्छे हैं, आप किसी भी तरीके से चाकू के शार्पनेस को बढ़ा लीजिए और ये हैक 100% वर्क करता है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप पर। और नेक्स्ट टिप है हमारा सरसों के तेल को लेकर। तो फ्रेंड्स, जब सरसों का तेल कच्चा होता है तो वो काफ़ी स्मेल करता है और हम इसको कैसे पकाएं ताकि इसकी स्मेल कम हो जाए। तो यहाँ देखिए मैंने तेल को गैस पर रख दिया है और इसमें ऐड कर दिया है 1 चम्मच नमक और इसके बाद हमें इसे पका लेना है। तो तेल एकदम पक जाएगा और स्मेल ख़त्म हो जाएगी। एक और तरीका है तेल की स्मेल को ख़त्म करने का। तो यहाँ देखिए मैंने 1 चम्मच आम का अचार ले लिया है। ये थोड़ा पुराना हो गया था, पर अगर आपके पास ताज़ा है तो आप वो भी अचार यूज़ कर सकते हैं। इसको इसमें डाल दिया है और फिर से हम इसे पका लेंगे। आप देखेंगे तेल का कलर भी चेंज हो जाएगा और तेल अच्छे से पक जाएगा। ये टिप बहुत अच्छा काम करती है। चलिए बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट टिप पर। तो नेक्स्ट टिप है अदरक को लेकर। तो हम अदरक को किस तरीके से छीलें कि उसका छिलका भी उतर जाए और हमारा अदरक वेस्ट भी ना हो। तो नॉर्मली हम चाकू से अदरक छीलते हैं, पर इस तरीके से थोड़ा सा अदरक वेस्ट हो जाता है, पर हम इसे छीलेंगे चम्मच से। तो यस फ्रेंड, जब हम इसे चम्मच से छीलेंगे तो अदरक बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा और अदरक का बहुत ही पतला छिलका निकलेगा। तो अगली बार जब भी आपको अदरक छीलना हो तो आप चाकू की जगह पर स्पून का यूज़ करें। तो है ना एकदम बढ़िया हैक। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट हैक पर। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने ले ली है पत्ता गोभी और आपने काफ़ी सुना होगा कि पत्ता गोभी नहीं खाना चाहिए, पर आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताती हूँ जिसे यूज़ करने के बाद आप इस पत्ता गोभी को आराम से खा सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं इसको 4 पीसेस में कट कर लेती हूँ और देखिए ये देखने में एकदम फ्रेश लग रही है। इसको फिर से एक बार और कट कर लेते हैं और इसके जो डंठल हैं उसे हम अलग कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने एक बड़े बर्तन में ले लिया है पानी, क्योंकि हम इसको थोड़ी देर भिगो के रखने वाले हैं। पर उससे पहले मैं इस पानी में ऐड कर लूँगी 1 चम्मच हल्दी। हल्दी ऐड करने से क्या होगा कि जब हम इसमें पत्ता गोभी भिगोएंगे तो पत्ता गोभी में कुछ भी अगर कीड़ा होगा या कुछ गंदगी होगी तो वो पानी में निकल आएगी। तो देखिए मैंने इसके डंठल को निकाल दिया है और अब हम एक एक कर कर इन सभी पत्ता गोभी को पानी में डिप कर देंगे और अब इसे अच्छे से प्रेस कर देंगे ताकि जो पानी है पत्ता गोभी में अंदर तक चला जाए। यहाँ देखिए आप नोटिस करेंगे कुछ काला काला नज़र आ रहा है, तो हम इसको निकाल देते हैं। और इस तरीके से जब हम सब्जियों को थोड़ी देर हल्दी के पानी में भिगो देते हैं तो उसमें से सारी गंदगी जो भी होती है वो निकल जाती है। तो इस ट्रिक को आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही काम की और बहुत ही हेल्दी टिप है।
तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट टिप है हमारी नमक को लेकर। तो आपने काफ़ी बार देखा होगा कि नमक सील जाता है, तो इससे बचने के लिए हमें नमक में हमेशा वुडन स्पून का यूज़ करना चाहिए, इससे नमक सीलता नहीं है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप पर। तो नेक्स्ट टिप आज का जो हमारा है ये है पाइनएप्पल वेस्ट को लेकर। जब हम पाइनएप्पल कट करते हैं तो काफ़ी सारा वेस्ट साइडों में निकल जाता है, इसे हम वेस्ट नहीं करेंगे और इसको 1 लीटर पानी में मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम बनाने वाले हैं पाइनएप्पल डिटॉक्स वाटर। पाइनएप्पल में एक एंजाइम पाया जाता है जो कि प्रोटीन को पचाने में बहुत मदद करता है और इसी के साथ पाइनएप्पल में होती हैं इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ जो कि सूजन कम करने में और दर्द को कम करने में भी मदद करता है। पाइनएप्पल के साथ पानी में हमने मिला लिए हैं कुछ दालचीनी के टुकड़े और इसको मिक्स कर लिया है। इसको हम 3 से 4 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और उसके बाद छान कर हम इस पानी को दिन में पी सकते हैं। हमें इस पानी को एक दिन में ख़त्म कर देना है। तो फ्री में गुणों से भरपूर ये डिटॉक्स वाटर तैयार हो जाता है। तो चलिए नेक्स्ट मैं बताती हूँ आपको कि शिमला मिर्च को किस तरीके से कट करना चाहिए ताकि शिमला मिर्च बिल्कुल भी वेस्ट ना हो। तो सबसे पहले हम इसके ऊपर के टॉप को इस तरीके से कट कर देंगे और आप देखेंगे इसके साइडों की जो शिमला मिर्च है डंठल से एकदम आसानी से अलग हो जाएगी। और देखिए डंठल हमारा अलग हो गया है। तो है ना कमाल का हैक। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। तो फ्रेंड्स देखिए मैंने पत्ता गोभी को कट करा था, पर अब हम इसे इस तरीके से काटेंगे कि हमारी पत्ता गोभी बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगी। तो इसे भी हम देखिए मोटे वाले पार्ट को अलग कर कर साइडों से इस तरीके से कट कर लेंगे। और जब आप इस तरीके से पत्ता गोभी को काटेंगे तो पत्ता गोभी बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगी और पूरी की पूरी पत्ता गोभी काम में आ जाएगी। नेक्स्ट टाइम आप भी पत्ता गोभी को इसी तरीके से कट करिएगा। तो हमारा नेक्स्ट हैक है दाल को लेकर। पहले ज़माने में आपने देखा होगा लोग बहुत सारी दाल को साल भर के लिए स्टोर कर लेते थे और उनकी दालों में कीड़ा भी नहीं लगता था। तो अब मैं आपको बताती हूँ ऐसा वो क्या करते थे जिससे दालें सालों साल ख़राब नहीं होती थी। तो यहाँ देखिए मैंने हाथ में ले लिया है आधा चम्मच सरसों का तेल और दाल ले ली है। अब मैं हाथों पर इस तेल को मसल लूँगी और उसके बाद इस पूरी दाल में अच्छे से रब कर दूँगी। जब हम इस तरीके से दाल को मसल लेंगे तेल के साथ तो दाल एकदम फ्रेश रहेगी और इसमें बिल्कुल भी कीड़ा नहीं पड़ेगा। आप इसे साल भर भी स्टोर कर सकते हैं। बीच बीच में बस आप इसे धूप दिखाते रहिए और इसको आप स्टोर करिए, बिना कीड़े लगे आप दालों को बचा सकते हैं। दोस्तों इस टॉपिक पर मैंने पूरी वीडियो एक अलग से भी बना रखी है और उसमें मैंने 7 से 8 तरीके बताए हैं कि किस तरीके से हम दालों को कीड़ा लगने से बचा सकते हैं और क्या-क्या चीज़ें यूज़ करके हम दालों को साल भर स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैं इसी तरीके से दालों को स्टोर करती हूँ और अब मैंने मूंग की दाल ले ली है और फिर से हाथ में थोड़ा सा सरसों का तेल ले लिया है।
इसको भी मैं इसी तरीके से रब कर लूँगी और डिब्बे में बंद कर लूँगी। बीच बीच में हम इन्हें धूप दिखाते रहेंगे ताकि ये दालें लंबे समय तक फ्रेश रह सकें। तो आप भी इस ट्रिक को ज़रूर यूज़ करिएगा। बढ़ते हैं आज के नेक्स्ट टिप पर। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, जब हम मिक्सी के जार को लगातार यूज़ करते हैं तो उसके ब्लेड्स की शार्पनेस थोड़ी कम हो जाती है। तो हम फ्री में इसकी शार्पनेस को कैसे बढ़ाएं? तो देखिए मैंने जार में डाल लिया है थोड़ा सा नमक, कम से कम 4 से 5 चम्मच नमक, और इसके ढक्कन को बंद कर कर मैं इसे 2 मिनट तक मिक्सी कर लूँगी। ऐसा करने से इसकी शार्पनेस बढ़ जाएगी। है ना कमाल का हैक। तो चलिए बढ़ते हैं अपने लास्ट हैक पर। तो फ्रेंड्स देखिए, ये ले लिए है मैंने दूध का भगोना और आप देख रहे होंगे इसके साइडों में काफ़ी सारी मलाई लग रही है। तो मैं आपको बताती हूँ कि हम इस मलाई को कैसे निकालेंगे ताकि हमारा जो दूध है वो बिल्कुल भी वेस्ट ना हो और सिर्फ मलाई मलाई दूध पे से अलग हो। तो सबसे पहले देखिए मैं क्या करती हूँ, चाकू की सहायता से जो इसके कॉर्नर पर मलाई लगी है उनको अलग कर लेती हूँ। तो चाकू के शार्प वाले साइड से मैं इस तरीके से इसको घुमाती जाऊँगी और आप देख रहे होंगे कि मलाई अलग हो रही है। इस तरीके से जब हम मलाई निकालते हैं तो पूरी की पूरी मलाई अलग हो जाती है दूध पे से और दूध बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है। और अब मैं क्या करूँगी, अब मैंने ले ली है एक छन्नी। तो इस मलाई को मैं छन्नी की सहायता से अलग कर लूँगी। तो इस तरीके से जब हम मलाई निकालेंगे तो आप देख रहे होंगे सिर्फ मलाई मलाई छन्नी में आई है और इसमें जितना दूध है वो सारा भगोने में वापस चला गया है। तो अब नेक्स्ट टाइम आप इस टिप को ज़रूर फॉलो करिएगा। अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि जो तेल में गंदगी रह जाती है ना, इसे हम कैसे क्लीन कर सकते हैं और इस तेल को पहले जैसा कैसे बना सकते हैं जिसमें बिल्कुल भी गंदगी ना हो और देखने में क्लीन लगे। तो आइए इस तेल को क्लीन कर लेते हैं, जिसके लिए हमने देखिए इस तरीके से छन्नी ले लेनी है और इस पे हमने लगा लेनी है कॉटन। जो चाय वाली छन्नी होती है ना, आप वो ले लीजिए। और इस तरीके से कॉटन को हमें फैला लेना है। मतलब जब हम इसे छन्नी पे रखें ना तो छन्नी पूरी तरीके से कवर हो जानी चाहिए। देखिए छन्नी पूरी तरीके से कवर हो गई है और जो साइडों में रह गई है मैं वहाँ पे भी इसे फैला देती हूँ। इस तरीके से जब आप तेल को क्लीन करेंगे ना तो तेल एकदम पहले की तरह क्लीन हो जाता है। नीचे हमने एक बाउल रख ली है और ऊपर से देखिए हम इस तेल को इस तरीके से पोर करेंगे। और अब मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए जो नीचे तेल आ रहा है ना एकदम क्लीन है, जैसे हमने इसे यूज़ ही ना करा हो। और फ्रेंड्स ये सरसों का तेल है और आपको तो पता ही है कि वो थोड़ा येलोइश होता है, इसीलिए इसका कलर भी चेंज है।
पर इस तरीके से छानने के बाद ये ऐसा लग रहा है जैसे हमने इसे बिल्कुल भी यूज़ ना करा हो। तो देखिए, मैंने सारे तेल को पलट दिया है और जितनी भी इसमें गंदगी थी ना वो इसी कॉटन में रह जाएगी। और अब हम इस तरीके से प्रेस करते हुए कॉटन के तेल को भी इस बाउल में निकाल लेंगे। आप देख पा रहे होंगे इसमें कितनी सारी गंदगी थी जो इसी कॉटन में रह गई है। और अब इस तरीके से प्रेस करते हुए भी हम कॉटन को बिल्कुल ड्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ना, बिल्कुल 2 मिनट में हमने गंदे हो चुके तेल को एकदम से क्लीन कर लिया है। है ना एकदम आसान तरीका। आप भी इस टिप को ज़रूर फॉलो करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये किचन टिप कैसी लगी। तो कॉटन को फेंक देते हैं और एकदम क्लीन साफ तेल हमारे सामने है और ये तेल एकदम तैयार है नेक्स्ट टाइम यूज़ करने के लिए।
बहुत ही यूनिक।
और डिफरेंट शेप का स्नैक्स लेकर आई हूँ जो देखने में भी इतना सुंदर लगेगा और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें बाउल में 2 बड़े चम्मच बेसन ले लेना है और अब हम इसमें बिल्कुल बेसिक से मसाले ऐड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पर ये बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट तरीके से बनती है तो देखने में भी अच्छी लगती है और खाने में भी अलग स्वाद आता है। तो यहाँ देखिए, हमने मसाले मिला लिए हैं और अब हम थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक थिक बैटर तैयार कर लेंगे। शुरू में हमें बैटर को बिल्कुल पतला नहीं करना है। तो देखिए, मैंने थोड़ा सा ही पानी डाला है और इसका थिक बैटर तैयार हो गया है। इसमें से हम 1 चम्मच बैटर अलग निकाल लेंगे। तो वो मैं आपको आगे बताऊंगी कि हमने इस बैटर को अलग क्यों निकाला है। वापस से इसमें पानी ऐड कर लेते हैं और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती डाल लेते हैं। और अब हमें इसका पतला बैटर तैयार करना है। जैसे हम पकौड़े बनाते हैं ना, तो थोड़ा सा पतला बैटर तैयार कर लेंगे। यहाँ देखिए, पतला बैटर तैयार हो गया है। चलिए, ये प्रोसेस तो कंप्लीट हो गया है, इसे हम साइड में रख देते हैं। और अब इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए 2 आलू और 1 प्याज। तो सबसे पहले मैंने इसे वॉश कर लिया था और अब मैं इसे छीलकर बिल्कुल पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, आलू के स्लाइसेस एकदम पतले होने चाहिए। जब आप पतले स्लाइसेस का स्नैक्स बनाएंगी ना, तो वो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। आप चाहें तो आप इसे कद्दूकस में जो स्लाइसिंग वाली ब्लेड होता है ना, उससे भी स्लाइस कर सकती हैं। तो चलिए, मैंने आलू और प्याज को स्लाइस कर लिया है और अब हम इन्हें कंबाइन कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, मैंने एक आलू का स्लाइस लिया है और इस पर हम इस बेसन को हल्का सा स्प्रेड कर देंगे। जो हमने थिक बैटर रोका था ना बेसन का, उसे इसके ऊपर रखेंगे अनियन स्लाइस और हल्का सा नमक डाल देंगे ताकि ये जो स्नैक्स है ना, खाने में एकदम मज़ेदार लगे। ऊपर से मैं यहाँ पर देखिए थोड़ी सी चॉप्स वेजिटेबल डाल रही हूँ। इसमें शिमला मिर्च, प्याज और गाजर है।
ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा ग्रेटेड चीज़ और वापस से हम एक आलू का स्लाइस लेंगे, इस पर बेसन वाले घोल को फैला देंगे और इस चीज़ के ऊपर रखकर प्रेस कर देंगे। हमने बेसन का घोल यहाँ पे इसलिए लगाया है ताकि जो ये चीज़ें हैं ना आपस में अच्छे से चिपक सकें। और ऊपर से हमने टूथपिक लगा दी है ताकि खाने में भी आसानी रहे और इसे हम उठाकर आराम से तल सकें। तो चलिए इसी तरीके से हम बाकी सारे पीसेस भी तैयार कर लेते हैं। आप चाहें तो आप इसमें चीज़ स्किप भी कर सकती हैं, पर मैंने थोड़ा सा चीज़ डाला है ताकि ये खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगे। तो चलिए यहाँ पे मैंने सारे पीसेस बनाकर तैयार कर लिए हैं और आप देख सकते हैं ये लुक वाइज कितने सुंदर लग रही हैं। और जब हम इसे खाएंगे ना तो हर चीज़ का फ्लेवर पूरा आएगा। बच्चों को भी जब आप इस तरीके की चीज़ें सर्व करते हैं तो उन्हें बहुत ही पसंद आती हैं। एक तो ये इजी टू ईट है और इसमें चीज़ भी है। आप इस स्नैक्स को बच्चों की पार्टी में, किटी पार्टी में या फिर बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकती हैं। देखिए हमें इस तरीके से इसे उठाना है और इस बेसन के घोल में डिप कर देना है और चम्मच से हम इसे पूरी तरीके से बेसन के घोल में लपेट देंगे। और अब बारी है इसे फ्राई करने की। तो आप देख सकते हैं मैंने चम्मच की सहायता से इसे उठा लिया है और तेल को मैंने पहले ही गरम कर लिया था। इसको इसमें डिप कर देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, गैस की फ्लेम ना आप मीडियम टू हाई रखिएगा, एकदम लो गैस पर इसे मत बनाइएगा। और बस इस तरीके से हम सारे स्नैक्स को अलट पलट कर सेक लेंगे। वैसे आप इस स्नैक्स को क्या नाम देंगे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर सजेस्ट करिएगा। आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक के बटन को प्रेस करिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इस मज़ेदार सी रेसिपी को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिएगा और इसी तरह अपना प्यार मेरे चैनल को देते रहिएगा। देखिए मैंने इसे हर तरफ से सेक लिया है और ये बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही हैं। चलिए इनको निकाल लेते हैं और इसी तरीके से बाकी सारे पीसेस भी तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ भी जब हम तलते हैं ना तो उसके बाद तेल कुछ इस तरीके का हो जाता है, पर आज मैं आपके लिए इसे क्लीन करने का बहुत ही आसान तरीका लेके आई हूँ जिसे मैं लास्ट में आपके साथ शेयर करूँगी। उससे पहले हम इस स्नैक्स को सर्व कर लेते हैं। देखिए टूथपिक लगाने की वजह से ये काफ़ी हैंडी भी हो गए हैं। आप इन्हें बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकती हैं और इनका शेप इतना डिफरेंट है ना कि हर कोई इन्हें खाना चाहेगा। ऊपर से देखिए मैंने डाल दिया है थोड़ा सा चाट मसाला और ये स्नैक्स तैयार है सर्व करने के लिए। फ्रेंड्स आप इसका नाम मेरे को ज़रूर सजेस्ट करिएगा। तो देखिए लग रहा है ना कितना स्वादिष्ट। आप भी जल्दी से इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
तो फ्रेंड्स, आपको इन सब हैक में से कौन सा हैक सबसे अच्छा लगा मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा।
जाते जाते एक टिप और शेयर करते हैं, अगर टी स्ट्रेनर गंदा हो जाए तो उसे 2 मिनट में हम कैसे साफ़ कर सकते हैं, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा।
चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID food junction by Neha. मिलते हैं अगले वीडियो में एक और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.
अक्सर लोग दाल और चावल को ज़्यादा मात्रा में खरीद लेते हैं, पर आपने देखा होगा बारिश के मौसम में दालों में नमी आ जाती है और उसमें कीड़े पड़ने लगते हैं। तो आज मैं आपके साथ ऐसे ही कुछ टिप्स लेकर आई हूँ जिससे हमारे दाल और चावलों में कीड़े भी नहीं पड़ेंगे और सालों साल ये दालें ख़राब भी नहीं होंगी। साथ ही मैं आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करूँगी जिससे आप आटे को भी कीड़ों से बचाकर रख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए हमने अरहर की दाल ली है और हाथ में ले लिया है बिल्कुल आधा चम्मच सरसों का तेल, और इस तेल को हम दोनों हाथों पर अच्छे से मल लेंगे और फिर इस पूरी दाल में अच्छे से मिला लेंगे। बहुत ज़्यादा तेल नहीं लेना है, सिर्फ आधा चम्मच तेल इतनी दाल के लिए काफ़ी है। दोनों हाथों से रगड़ते हुए हम पूरी दाल पर इस तेल को अच्छे से मसल देंगे। पुराने ज़माने में लोग बहुत सारा अनाज एक साथ ले लिया करते थे, क्योंकि पहले ज़माने में जॉइंट फैमिली भी होती थी तो राशन भी ज़्यादा चाहिए होता था। वो लोग इसी तरीके से दालों को प्रिजर्व कर कर रखते थे। इससे ना तो बरसात में दालें सीलती हैं और ना ही इसमें कीड़ा लगता है, और समय-समय पर वो लोग इन्हें धूप भी दिखाते रहते थे। तो देखिए दाल में तेल अच्छे से मसल दिया है और अब ये दाल साल भर भी ख़राब नहीं होगी। तो ये ट्रिक बहुत ही काम की है, आप भी इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करें। चलिए अब एक और दाल ले लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने मूंग की छिलके वाली दाल ली है, इसे भी हम इसी तरीके से तेल से मसल लेंगे। और आपने नोटिस करा होगा मूंग की दाल में बहुत जल्दी से कीड़ा लग जाता है या फिर जो उड़ने वाले कीड़े होते हैं वो लग जाते हैं। पर इस तरीके से आप दालों को प्रिजर्व करिए और आपकी दालें लंबे समय तक बिल्कुल सही बनी रहेंगी। इस तरीके से आप सभी दालों को काफ़ी लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं और इनमें कीड़ा भी नहीं लगेगा। अगर आप दालों में सरसों का तेल नहीं लगाना चाहते तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि हम इन्हें और किन-किन तरीकों से कीड़ों से बचा सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने दो ले लिए हैं तेज़पात के पत्ते और इसको हम तोड़कर दाल के अंदर इंसर्ट कर देंगे।
और ढक्कन बंद कर कर इस डिब्बे को हिला लेंगे। तेजपात की स्मेल से दालों में कीड़े नहीं लगते हैं। चलिए तीसरा तरीका है कि आप दाल के अंदर 3 से 4 मिर्चें जो सूखी लाल मिर्च आती हैं उन्हें डाल दीजिए और दालों को कीड़े से बचा लीजिए। इस तरीके से भी दालों में कीड़ा बिल्कुल भी नहीं लगता है। चलिए चौथा तरीका मैं आपको बताती हूँ। बाज़ार में इस तरीके से गोलियाँ आती हैं, आप इन गोलियों से भी इन दालों को प्रिजर्व कर सकते हैं। बस ध्यान रखिए जब आप दाल भिगोएँ तो गोलियों को इसमें से निकाल लें। नेक्स्ट है, आप दालों में सूखी नीम की पत्तियों को डाल दीजिए और इनमें कीड़ा लगने से इन्हें बचा लीजिए। पर नीम की पत्तियां एकदम सूखी हुई होनी चाहिए। आप दालों में हल्दी की गांठें भी डाल सकते हैं। हल्दी के तीखेपन से भी दालें खराब नहीं होती हैं। नेक्स्ट है, अगर आप लहसुन का यूज़ करते हैं तो दालों में लहसुन की कलियों को भी डालकर रख सकते हैं। जैसे जैसे लहसुन की कलियां सूखने लगेंगी वो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्मेल करने लगता है, जिससे कि दालों में कीड़ा नहीं लगेगा। इस बात का भी ध्यान रखिए कि आप जिस डिब्बे में दालें पलट रहे हैं वो पूरी तरीके से सूखा हुआ होना चाहिए। और आप दाल और चावल को कीड़े से बचाने के लिए उसमें माचिस की तिल्लियों का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि माचिस में सल्फर होता है तो उससे भी कीड़े दालों में आसानी से नहीं लगते हैं। चलिए अब आटे की भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने आपके साथ और भी सारे टिप्स को शेयर करा है, तो आप इन चीज़ों का यूज़ कर कर दाल, आटा, चावल सभी को कीड़े लगने से बचा सकते हैं, क्योंकि बरसातों में ये प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन हो जाती है। तो आप इन टिप्स को ज़रूर फॉलो करें और अपने अनाज को कीड़ों से बचाएं। चलिए अब मैं आपके साथ एक बहुत ही मज़ेदार सी और बहुत ही इफ़ेक्टिव चूरन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये आपके स्टमक में होने वाली बहुत सारी प्रॉब्लम में हेल्प करता है। तो इसके लिए यहाँ पे देखिए मैंने ले लिए हैं कुछ स्टिक एलोवेरा की और इसके साइड्स को काट कर मैं इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लूँगी। ये एलोवेरा हमारी बॉडी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो इसे हमें डेली ज़रूर अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। यहाँ देखिए मैंने इसके छोटे छोटे पीसेस कट कर लिए हैं और अब धूप में मैं इस एलोवेरा को सुखा लूँगी। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक करिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। मैं इसी तरह आपके साथ होम रेमेडी शेयर करती रहती हूँ जो आपके बहुत काम आएंगी।
यहाँ देखिए 2 दिन बाद एलोवेरा इस तरीके से हो गया है, पर अभी हमें इसे और ड्राई करना है। तो अभी इसे वापस से हम धूप में रख देंगे और ज़्यादा सुखाएंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि एक हफ्ते बाद ये इस तरीके से लगने लगेगा, एकदम कुरकुरा हो जाएगा और अब हम इसे आसानी से पीस भी सकते हैं। पर उससे पहले मैं इसे एक पैन में डालकर थोड़ा सा रोस्ट कर लूँगी, ताकि अगर इसमें कुछ भी नमी हो तो वो ख़त्म हो जाए और ये बहुत ही अच्छे से पिस सके। एकदम फाइन पाउडर हमें इसका बनाना है। तो देखिए 1 मिनट के लिए हमने इसे रोस्ट कर लिया है और एक बर्तन में निकाल लिया है। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने आधा कप अजवाइन ले ली है और इसे भी ड्राई रोस्ट कर लेंगे। हमें ड्राई रोस्ट करना इसीलिए ज़रूरी है ताकि हम इन सभी चीज़ों को आसानी से पाउडर में कन्वर्ट कर सकें। अजवाइन भी हमारे स्टमक के लिए और डाइजेशन के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। तो अब ले लेंगे 1/4 कप मेथी और इसको भी ड्राई रोस्ट कर लेंगे। मेथी का सेवन वैसे भी हमारे शुगर लेवल को काफ़ी कंट्रोल में रखता है। इसी के साथ इसमें डालेंगे आधा कप काली जीरी और आधा कप जीरा। आप इन सभी चीज़ों को ड्राई रोस्ट कर लीजिए और इसका चूरन बनाकर रखिए। आप देखेंगे जब भी आपके स्टमक में पेन हो या फिर आपको ब्लॉटिंग सा फील हो और या फिर आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम लगी, ये चूरन सभी चीज़ों में बहुत इफ़ेक्टिव है और बहुत ही इंस्टेंट रिलीफ देता है। तो देखिए ये सभी चीज़ों को अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लिया है और इसी एलोवेरा के साथ इसको मिला लेंगे। चलिए इसको पीस लेते हैं और एकदम फाइन पाउडर में हम इसको कन्वर्ट कर लेंगे। तो तैयार है हमारा बहुत ही इफेक्टिव सा चूरन। लास्ट में इसमें ऐड करेंगे ब्लैक सॉल्ट। तो यहाँ पे मैंने 1/4 कप ब्लैक सॉल्ट लिया है और 1 चम्मच साटरी ली है। एक बार फिर से इसको ग्राइंड कर लेंगे और मैजिकल चूरन तैयार है। अब जब भी आपको लगे कि आपको इंडाइजेशन फील हो रहा है तो आप 1 चम्मच चूरन लीजिए और निवाया पानी या फिर गुनगुने पानी से इसको पी लीजिए। आप देखेंगे कि आपके पेट का दर्द है या एसिडिटी है वो एकदम सही हो जाएगी। तो इस तरीके से मैंने इसको एक कांच की शीशी में पलट लिया है और इस पे लेबल लगा दिया है एलोवेरा चूरन का। तो आप भी इस चूरन को ज़रूर बनाकर रखिए, ये बहुत ही असरदार है। एक होम रेमेडी लेकर आई हूँ, तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखें।
क्या आप लोग भी चूहों से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं और आप उन्हें मारना भी नहीं चाहते,
बस चाहते हैं कि वो आपके घर का रास्ता भूल जाएं? तो आज की ये वीडियो आप ही के लिए है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा।
और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।
चूहे ज़्यादातर वहीं आते हैं जहां उन्हें खाने की चीज़ें मिलती हैं। और ये नाली में से, वॉश बेसिन में से कहीं से भी आपके घर में एंटर हो जाते हैं और उसके बाद आपकी कीमती चीज़ों को नुकसान पहुंचाते हैं, चीज़ें कुतर देते हैं, चाहे वो बुक्स हों चाहे वो लकड़ी की चीज़ें हों।
आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक बाउल ले लेंगे और इसमें ऐड कर लेंगे 2 चम्मच बेसन। ये रेमेडी हम घर की ही चीज़ों से बनाकर तैयार करेंगे, तो आपको अलग से कोई खर्चा करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है।
और अगर आपके घर में बच्चे हैं तब भी ये आपके लिए एकदम सेफ रेमेडी है चूहों को भगाने के लिए। वैसे तो बाज़ार में काफ़ी तरह की दवाइयाँ मिलती हैं जिनसे चूहे मर जाते हैं, तो वो दवाइयाँ बड़े और बच्चों सभी के लिए काफ़ी नुकसानदायक होती हैं। तो अगर आपके घर में बच्चे हैं तब भी आप इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब इसमें मिलाते हैं 2 चम्मच सफ़ेद सिरका। तो आप कोई सी भी कंपनी का सफ़ेद सिरका इसमें ऐड कर लीजिए। इसकी खुशबू इतनी तेज़ होती है कि चूहे इसकी स्मेल को बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। देखिए अभी इसमें 1 ढक्कन सिरका डाला था और ये बेसन अभी गीला नहीं हुआ है, तो इसमें 1 ढक्कन सिरका और ऐड करेंगे और इसको हम ऐसा कर लेंगे कि ये ना तो ज़्यादा पतला हो और ना ही ज़्यादा गाढ़ा हो। हमें सभी चीज़ें इसी मात्रा में लेनी है, ना तो कोई चीज़ कम लेनी है और ना ही बहुत ज़्यादा। तो देखिए इसका एक पेस्ट तैयार कर लिया है। अब इसमें हम दूसरी चीज़ ऐड करेंगे। एक और ऐसी चीज़ जो सभी के घरों में आसानी से मिलती है, तो वो है 1 चम्मच कपड़े धोने का सर्फ। आप इसमें कपड़े धोने का या बर्तन धोने का कोई सा भी सर्फ यूज़ कर सकते हैं। इसमें 1 चम्मच सिरका और मिला लेते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप सारी चीज़ें ध्यान से देख लीजिए, कोई भी चीज़ कम या ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ हम इसे तैयार करेंगे।
ये रेमेडी मैंने घर पर यूज़ करी है, तो इसलिए मैं दावे से कह सकती हूँ ये बहुत कारगर है चूहों को भगाने में, और इसीलिए आज मैं इस रेमेडी को आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
इससे चूहे आपके घर का रास्ता बिल्कुल भूल जाएंगे। और अब हम इसमें मिलाएंगे एक ऐसी चीज़
जो बहुत तीखी होती है।
तो यहाँ मैंने 6 हरी मिर्च ले ली है और इनका एक पेस्ट तैयार कर लिया है। इस पेस्ट को हम इस बेसन वाले पेस्ट में मिला देंगे और इसे बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। देखिए पेस्ट एकदम बनकर तैयार है और इसकी कंसिस्टेंसी भी देख लीजिए, बिल्कुल ठीक है। ये चम्मच से इजीली फैल जाएगा। आप इस पेस्ट को ऐसी ऐसी जगह पर रखिएगा जहां आपको चूहे लगता है बार बार आते हैं, जैसे सिंक के नीचे या फिर फ्रिज के नीचे, गैस स्लैब के नीचे भी आप इसे रख सकते हैं। और ये तैयार है। अब हम यहाँ ले लेंगे कुछ न्यूज़पेपर के टुकड़े जिनको इन बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया है। अब इस पेस्ट को लेंगे और इस न्यूज़पेपर के टुकड़े पर पूरे में फैला देंगे। न्यूज़पेपर को हम इस पेस्ट से पूरी तरह कवर कर देंगे देखिए, तो यहाँ पे मैंने 2 चम्मच पेस्ट ले लिया है और आप इस तरीके से इसे पूरे न्यूज़पेपर पर फैला लीजिए। नीचे मैंने एक प्लेट रख ली है जिससे बाद में हमें न्यूज़पेपर के टुकड़े को उठाने में दिक्कत ना हो। तो देखिए, आप बहुत पतली लेयर पेस्ट की मत लगाइएगा, थोड़ी थिक लेयर लगाइएगा। थोड़ा सा पेस्ट और ले लेते हैं और इस न्यूज़पेपर को पेस्ट से कवर कर लेते हैं। ये इतना तीखा पेस्ट है कि आप बच्चों को इस पेस्ट से दूर ही रखिएगा, वरना उनको बहुत ज़्यादा मिर्ची लग सकती है। तो देखिए, न्यूज़पेपर पे पूरी तरीके से इस पेस्ट को लगा लिया है और अब हम इसे रख देंगे गैस के नीचे। और ये काम आप रात में करिएगा, क्योंकि जब किचन खाली होती है तब वो किचन में फ्रीली घूमते हैं, तो आप ये काम रात में करिएगा। आप इसको फ्रिज के नीचे रख सकते हैं और सिंक के नीचे भी रख सकते हैं। अब थोड़ा सा जो पेस्ट बचा है तो मैं इस तरीके से पेपर को फाड़ लेती हूँ और इसको इस पेस्ट में मिक्स कर देती हूँ। देखिए, पेपर पे इस तरीके की छोटी छोटी गोलियाँ सी बन जाएंगी और इसे हम रख देंगे किवाड़ के पीछे या फिर अलमारियों में, जहाँ चूहे इजीली घुस जाते हैं। आप इन्हें बेड के नीचे भी रख सकते हैं। तो है ना एकदम आसान सी रेमेडी, बिना किसी खर्च के हम इस रेमेडी को घर पर बना सकते हैं और बहुत ही आसानी से घर के चूहों को बाहर भगा सकते हैं। मैंने इस रेमेडी को यूज़ करा था और ये काफ़ी कारगर रही। आप भी इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये रेमेडी कैसी लगी।
अगर आप पूजा के बर्तन रगड़ रगड़ कर परेशान हो गए हैं और वो फिर भी साफ़ नहीं हो रहे हैं, तो सिर्फ एक चीज़ पानी में मिलाइए और इन बर्तनों को पहले जैसा नया बना लीजिए। सिर्फ एक चम्मच दाने आपके पुराने बर्तनों को बिल्कुल नया जैसा कर देंगी। तो hello friends, welcome to food junction by Neha. आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पे देखिए, मैंने तांबे के और कुछ पीतल के बर्तन ले लिए हैं। इन्हें हम डेली पूजा में यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से ये काफ़ी गंदे हो गए हैं। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि आप घर पे हुए रखे सामान से इन्हें कैसे पहले जैसा नया कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर हम एक परात ले लेते हैं या फिर आप भगोना भी ले सकते हैं, पर बर्तन थोड़ा सा बड़ा लीजिए जिसमें आप ये पूजा के बर्तनों को डिप कर सकें। अब इसमें डाल लेंगे बर्तनों के अनुसार पानी। तो यहाँ पे मैं ज़्यादा बर्तन यूज़ कर रही हूँ, इसलिए मैंने 3 लोटा पानी इसमें डाल लिया है। इस तरीके को यूज़ करने के बाद आप बाकी के सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे। चलिए इसमें ऐड कर लेते हैं 1 चम्मच नमक। नमक का काम होता है मैल को कट करना, तो यहाँ पे मैं नॉर्मल नमक का यूज़ कर रही हूँ।
जिसका यूज़ हम खाने में करते हैं, वही 1 चम्मच नमक इसमें डाल देंगे। और अब लेंगे हम एक बहुत ही असरदार और जादुई चीज़। आप भी इसका यूज़ किसी ना किसी चीज़ में ज़रूर करते होंगे। तो यहाँ देखिए मैंने ली है टाटरी। ये दानेदार टाटरी है और इसका पाउडर भी आता है। तो यहाँ मैं 1.5 चम्मच टाटरी का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मैंने तांबे और पीतल के काफ़ी सारे बर्तन लिए हैं। अगर आप थोड़े बर्तन साफ़ कर रहे हैं तो आप 1 चम्मच टाटरी भी ऐड कर सकते हैं। देखिए टाटरी पानी में घुल जाएगी तो हम इसे मिक्स कर लेते हैं। और अगर आप इसका पाउडर यूज़ करना चाहते हैं तो इसको हल्का सा मिक्सी कर लीजिए, उसको भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। और जब आप इस पानी को यूज़ करेंगे तो बर्तन एकदम नए जैसे निकल के आएंगे। चलिए इसमें इन बर्तनों को डुबो देते हैं। तो थोड़ा सा पानी अंदर भी डाल देते हैं ताकि अंदर से भी बर्तन साफ़ हो जाएं। और 2 से 3 मिनट के लिए इन बर्तनों को और दीवे वगैरह जो भी हैं उसे इस थाली में भिगो देंगी और छोड़ देंगी। अब दिवाली भी आ रही है और उसमें हम मूर्तियां भी भगवान जी की साफ़ करते हैं, तो आप इनमें भगवान जी की मूर्तियां भी डिप कर सकती हैं, वो भी मूर्तियां एकदम साफ हो जाएंगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक भी ज़रूर करिएगा। देखिए आप नोटिस करेंगे मैंने इसे बिल्कुल भी रगड़ा नहीं है और पानी में रखे रखे ही इसका नीचे का तला साफ़ होने लगा है। तो अब हम एक ब्रश ले लेंगे और ब्रश से इसे थोड़ा सा रगड़ लेंगे। बीच बीच में देखिए इसे पानी में घुमाते भी रहेंगे और बिना रगड़े भी ये साफ़ हो जाएंगे, पर उसके लिए आपको इन्हें थोड़ी देर के लिए पानी में डुबो के रखना पड़ेगा। अगर एक बार आपने इस तरीके से पीतल के और तांबे के बर्तन साफ कर लिए तो आप बाकी के सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे। बिना रगड़े भी इन बर्तनों को आसानी से साफ किया जा सकता है। यहाँ देखिए दीपक थोड़े चिकने थे इसलिए मैंने 1.5 चम्मच लिक्विड सर्फ का यूज़ करा है। अगर आप ऐसे दीवों का यूज़ कर रहे हैं जो पहले से ही साफ़ हैं, बस आपको उन्हें चमकाना है, तो आपको सर्फ डालने की भी कोई ज़रूरत नहीं है और आप लिक्विड सर्फ की जगह पाउडर वाले सर्फ का भी यूज़ कर सकते हैं। आप फिर से इसको हल्का सा या तो ब्रश से रगड़ लीजिए या फिर जो ग्रीन कलर का स्क्रॉच ब्राइट आता है आप उससे भी इसे रगड़ सकते हैं। और सिर्फ 5 मिनट में ये सभी चीज़ें, चाहे पीतल के दीवे हों या फिर कलश, एकदम नए जैसे चमचमाने लगेंगे। आप लोग मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID food junction by Neha. और ये देखिए सिर्फ 5 मिनट में हमारी पुराने पड़े हुए और काले हो चुके कलश और दीवे एकदम चमचमाने लगे हैं। यहाँ देखिए ये कांसे का लोटा है, इसे भी मैं इसी स्कॉच ब्राइट से हल्का सा रगड़ लूँगी और इसकी गंदगी भी साफ हो जाएगी। ये लोटा आप जो देख रहे हैं ये कम से कम 45 इयर्स पुराना है। ये मेरी मदर इन लॉ का है। पहले इसी तरीके के बर्तनों का यूज़ किया जाता था, तो आज भी हम इसका यूज़ कर रहे हैं। तो मैंने सोचा इसे भी आपको साफ़ करके दिखाती हूँ। और ये जो बड़ी वाली प्लेट है ये भी इतनी ही पुरानी है जितना पुराना ये लोटा है। तो आप इस पानी से इन बर्तनों को बहुत ही आसानी से और मिनटों में साफ़ कर सकते हैं। तो अब से पूजा के बर्तनों को साफ़ करने का झंझट एकदम ख़त्म। और जब आप इस पानी को यूज़ करेंगे तभी आपको पता चल पाएगा ये पानी बहुत ही असरदार है। देखिए ये दीवा भी कितना काला पड़ चुका था, इसके फीचर्स जो इस पे भगवान जी बने हुए हैं वो नहीं दिख पा रहे थे, पर इस जादुई पानी से वो सारी गंदगी भी साफ़ हो गई है और दीपक एकदम नए जैसा हो गया है। और ये सभी बर्तन, सभी दीपक बहुत अच्छे से चमक गए हैं और बिल्कुल नए जैसे लग रहे हैं। चलिए इन सबको हम इस पानी में से अलग कर लेते हैं। और ये पानी ऐसा है कि आप इसे बिल्कुल भी फेंकिएगा मत, आप इसे कांच के बॉटल में स्टोर कर लीजिएगा और दीपकों या कलश को साफ़ करने के लिए इसे बार बार यूज़ कर सकते हैं। चलिए साफ़ पानी ले लेते हैं और इन बर्तनों को भी साफ़ कर लेते हैं। बिना किसी तामझाम के मिनटों में हमने इन काले पड़ चुके कलश को और दीपकों को साफ कर लिया है, एकदम नए जैसा बना लिया है। बस एक चीज़ का ध्यान रखिए कि जब आप इन तांबे के बर्तनों को या लोटों को आप पानी से धो लें, उसके बाद एक कॉटन के कपड़े से इसे रगड़ लें। तो साफ़ पानी से धोने के बाद हम भी इस कलश को कॉटन के कपड़े से अच्छे से साफ़ कर लेंगे ताकि इस पे जो नमी है वो निकल जाए और ये ऑक्सीडाइज ना हो। और जब आप इस तरीके से बर्तनों को साफ़ करेंगे तो वो एक हफ्ते भी बिल्कुल आपको नए जैसे लगेंगे। तो देखिए तैयार है हमारा चमचमाता सा कलश। है ना कितना आसान और असरदार नुस्खा। आप भी इस दिवाली अपने पीतल के या तांबे के बर्तनों को इसी तरह चमकाइए और भगवान की पूजा कीजिए। रोज में यूज़ होने वाले कलश अक्सर काले हो जाते हैं, तो हमें समय समय पर उन्हें साफ़ करते रहना चाहिए, तभी भगवान को भी पूजा करने में अच्छा सा लगता है। मैं अपने पूजा के बर्तन और दीपक इसी तरीके से साफ़ करती हूँ और ये 100% वर्क करता है। आज के बाद आप भी इसी तरीके से बर्तनों को साफ़ करिए और उन्हें एकदम चमकदार रखिए। और इस पानी को आप स्टोर कर कर रख लीजिए और जब भी बर्तन गंदे लगे तो उसे एक भगोने या परात में निकालिए और 2 से 4 मिनट के लिए काले पड़ चुके बर्तनों को उस पानी में डिप कर दीजिए और आपके काले पड़े हुए दीपक और कलश फिर से एक बार चमकने लगेंगे। आप मुझे कमेंट कर कर बताइएगा कि आपको ये ट्रिक कैसी लगी। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक और मज़ेदार सी रेसिपी या ट्रिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।